आजकल के लाइफ स्टाइल में बालों का जढ़ना और असमय सफेध होना एक समानने समस्या बन गई है। इस प्राब्लम के सल्यूशन के लिए वीडियो को अन्तक देखें। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू होम यो टॉक, आम डॉक्टर मेगाजा। भारत के सतर से असी परतिसत लोग बालों का जढ़ना और असमय सफेध होने की समस्या से सफर कर रहे है। यह समस्या एक कॉमन समस्या बन गई है जिसके अन्नेकों कारण। पहला कारण हेरीडेट्री, अगर आपके फैमले हिस्ट्री में किसी को बालों का जढ़ना, गंजेपन या एलोपेसिया की समस्या रही हो तो यह समस्या आप में भी देखी जा सकती है। ठीज, हमेर यलोगों में हमननन की वजह से खास करके मिल में टेस्टो स्टेरोन की वजह से एलोगों लगों येलोगों की लेजिए के रही हैं culture रही बनानावब को समस्या देखी जाथी हैं। 4. Nutritional Deficiency Nutritional Deficiency major role play करती है बालों की समस्याओं के लिए Anemia खोन की कमी की वज़र से भी बालों का ज़रना तूटना ये सब चीज देखा गया है 6. After Delivery महिलाओं में Delivery के बाद बालों के ज़रने के समस्या को नोटिस किया गया है 7. Excessive Chemical Use यदि आप बहुत ज़्यादा केमिकल वाले सैंपू का यूज कर रहे हैं या Hair Dry का यूज कर रहे हैं तो इन कारणों की वज़र से भी Hair Damage और Excessive Hair Fall की प्रॉब्लम सुरू हो जाती है ज़र इन सभी कारणों में से किसी भी कारण की वज़र से आप लोग बालों का अत्यधिक जड़ना और समय सफेद होना या एलूपेसिया की प्रॉब्लम से सफर कर रहे हैं तो R89 Homeopathic Combination बहुत यूजफुल दवा है सभी समस्याओं को रोकने के लिए R89 Rick Wake Company का Homeopathic Combination है जो Multidimensional Sphere पे काम करती है और Multidimensionally Hair को ठीक करने के ऊपर काम करती है R89 के Combination में कुछ खास दवाओं को मिलाया गया है जिसमें Hypophysis Medicine Putitry Gland से बनी हुई एक नुसोड है जो आपके Growth Hormone को Regulate करने का काम करती है और Hair Problem को सही करती है जो Glance, जो Glance Medicine आपके Skin और Hair Growth पे बहुत अच्छा काम करती है और Hair Problem को सही करती है Polysorbidum Medicine यदि आपके सरीर में Nutrational Imbalance, Nutrational Ilemia, खास करके Peat या Liver की Problem की वज़े से तो ये उसको ठीक करने का काम करती है और आपके Hair Problems को सही करती है Testis दवा Testosterone के उपर काम करती है आप लोग जानते हैं कि Body में Hair Growth और Hair Quality अच्छा रखने के लिए Testosterone बहुत निसेसरी होता है बोथ Male and Female के लिए लेकिन Female में Testosterone जादा हो जाए तो परिसानिया होने लगती है बट Male में Female के मुकाबले Testosterone जादा होना ही चाहिए क्योंकि उनके अंदर जो Masculine Features है वो बने रहे तो Basically Testis दवा Testosterone को Maintain करने का काम करती है Overall R89 Combination Multidimensionally सभी प्रकार के Hair Problem को ठीक करने का काम करती है चाहिए वो Hair Problem किसी भी कारणों की वज़ा से हुआ हो R89 Combination उसे Completely Cure करने में बहुत Useful Medicine है इसे कैसे इस्तमाल करना चाहिए 20 बुंद को आदे कप पानी में सुबह दो भर साम आपको लेना है इसे 3-6 महीने तक आपको यूज करना है पहले महीने से ही आपके Hair Fall पहुत कम हो जाएंगे और नए बाल उगना सुरू हो जाएंगे पेरी चार एडवाईस है आप लोगों के लिए जिससे ये दबा और भी अच्छा काम करेगी आप लोगों के उपर पहला एडवाईस रात में नारियल तेल, सरसो तेल या कैस्टरड वाईल, कोई भी ऐसा तेल जिसमें ज़्यादा स्मेल ना हो दस से बीस बुद जवरेंडी क्यों होमियोपेथिक मदर टिंचर को मिला के हलके हाथों से मसाज करें नमबर टू, निट्रिस्नल फूड ले, प्रोटीन इंटेक वाला फूड लेने की कोशिस करें नमबर तीन, तीन से चार लिटर पानी आप परती दिन पीए एववाइड करें एक्सेसिव केमिकल प्रोडक्ट को जिसमें बहुत ज़्यादा केमिकल का यूज किया गया है वैसे सेंपू को एववाइड करें, हेयर डाई, इन सब चीजों को अब एववाइड करें आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें और अगर आपने चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करें मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में thank you for watching thank you so much